है दोस्तों, देखिए आज हम जो है एक ऐसे स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं जो मात्र दस रुपये का स्टॉक है, पेनी शेयर है और एक हज़ार करोड़ की ये कंपनी है, FMCG से रिलेट करती है और फंडामेंटल इतने स्ट्रॉन्ग है कि बहुत बढ़िया, सिक्सटी परसेंट इसमें प्रमोटर होल्डिंग है। तो चलिए चलते हैं, देख लेते हैं कंपनी को। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे। और अगर आप किसी स्टॉक को रिव्यू कराना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, हम कोशिश करेंगे उस स्टॉक पर वीडियो बनाने की। तो चलिए कंपनी के फंडामेंटल्स देख लेते हैं पहले। तो देखिए कंपनी जो है उन्नीस सौ इक्यासी में ये स्टेबल हुई और इसका पहले नाम था हिक्स सीमेंट प्राइवेट लिमिटेड, या शॉर्ट में इसको एच सी पी एल भी बोला जाता था। लेकिन उसके बाद दो हज़ार पंद्रह में ये FMCG सेक्टर में आ गई। और देखिए अब जो है ये बासमती राइस में ये बिजनेस करती है, जो प्रीमियम बासमती राइस होते हैं इसमें। मार्केट कैप है देखिए कंपनी का, बहुत छोटी कंपनी है, एक हज़ार सात करोड़ की, दस रुपये का इसका करंट प्राइस है। हाई गया था उन्नीस रुपये साठ पैसे और लो सात रुपये अस्सी पैसे। और देखिए स्टॉक पी सस्ते पे स्टॉक मिल रहा है, छब्बीस का पी है, बहुत अच्छा बुक वैल्यू है एक रुपये की। डिविडेंड भी कंपनी देती है, थोड़ा देती है लेकिन देती है, अच्छी बात है। और आर ओ सी देखेंगे अड़तीस दशमलव चार परसेंट का और आर ओ ई छत्तीस दशमलव सात परसेंट का, मतलब बहुत अच्छे रिटर्न्स कंपनी दे रही है। कंपनी के कुछ प्रोज और कॉन्स देख लेते हैं। देखिए कंपनी जो है अपना डेप्ट रिड्यूस कर रही है और इसका जो क्वार्टर रिजल्ट आने वाला है उसको एक्सेप्ट किया जा रहा है कि बहुत अच्छा आएगा। और साथ में देखिए सबसे बड़ी चीज़, company has delivered good profit growth of अस्सी परसेंट का सी ए जी आर पाँच सालों में, पिछले पिछले पाँच सालों में अस्सी परसेंट से सी ए जी आर दिया है कंपनी ने। और देखेंगे आप maintain healthy healthy dividend pay out, मतलब सत्तावन परसेंट का इसने डिविडेंड भी दिया है पिछले कुछ सालों से। और बुक वैल्यू से थोड़ा महंगा है, ये कौन में है तो कोई बड़ी बात नहीं है, जब अच्छे स्टॉक होते हैं तो कई बार ऐसा हो ही जाता है। कंपनी के देखिए कॉम्पिटिटर बड़े-बड़े हैं, वरुण बेवरेज, हल्सन, जेडस, के R B L, Hindustan foods, तो ये बड़े-बड़ी कुछ कंपनियां हैं जो इसकी कॉम्पिटिटर हैं। देखिए सेल्स देखेंगे, सेल्स लगातार दो हज़ार बीस के बाद बढ़ी हैं, दो सत्ताईस थी, फिर एक सौ एक, फिर एक सौ अट्ठारह, एक सौ पाँच, बहत्तर, बीच में थोड़ी कम हुई है, फिर एक सौ पच्चीस, अब कुल मिला के डेढ़ सौ तक पहुंच चुकी है, एक सौ अट्ठावन तक। साथ ही साथ देखेंगे इसका प्रॉफिट, देखिए कंपनी के जो प्रॉफिट हैं, प्रॉफिट भी बढ़े हैं। कभी माइनस के तेरह करोड़ का लॉस हुआ करता था, फिर यहाँ ना लॉस और ना ही प्रॉफिट रहे। उसके बाद देखिए आज इक्कीस करोड़ पिछले में था और इस क्वार्टर में है सत्रह करोड़ का अभी तक।
अब देखिए कंपनी के जो सेल्स ग्रोथ है पिछले पाँच सालों में चौदह परसेंट, तीन सालों में एक परसेंट से और इस साल सैंतालीस परसेंट से। और कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ जो है, प्रॉफिट देखिए कितना शानदार प्रॉफिट है। रिजर्व भी है कंपनी के पास, कितने के? इक्यावन करोड़ के, इक्यावन करोड़ के रिजर्व हैं। बोरोइंग है इकतालीस करोड़ की। अब बोरोइंग देखिए ये कम होती गई है, पहले यहाँ तक देखिएगा आप, यहाँ तक बढ़ रही थी ये पचास, फिर इसके बाद चौवन हुई, अब ये इकतालीस हो गई है। तो कुल मिला के रिजर्व बढ़ गए हैं और बोरोइंग कम हो गई है, जो कंपनी के फेवर, फेवर में एक चीज़ ये जाती है। अब देख लेंगे इसका लास्ट में शेयर होल्डिंग पैटर्न। तो देखिएगा ये आ गए हम शेयर होल्डिंग पैटर्न पर। 49.28% लगभग 50% प्रमोटर होल्डिंग है इसमें और लगभग 50% ही जो है पब्लिक के पास है माल। लास्ट में देख लेते हैं कंपनी का नाम। कंपनी है देखिए मिष्ठान फूड लिमिटेड। दोस्तों बहुत ही अच्छी कंपनी ये मेरे नज़रिए से है। बाकी आप अगर इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो मेरी कोई सलाह इन्वेस्टमेंट की नहीं है, ये एक नॉलेज पर्पज़ के लिए था। अगर आप करना चाहते हैं आप अपने रिस्क पे कीजिए, पैसा आपका है। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा और शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।